हाई एव्रिवान वेल्कम टू क्रेटी पाट वह रोचा आज हम बनाएंगे केरला मिवरल टेंटिंग और लोटस इसके लिए हमें मैटरियल्स चाहिए आप ड्रोइंग सीट ले सकते हैं ड्रोइंग बुक ले सकते हैं या फिर कैनवस बोड़ पीस को बना सकते हैं और कलर हम एक्रेलिक कलर्स यूज करेंगे इसमें और नमबर वन और थ्री राउंड ब्रेश पैलेट ब्लेक मार्कर या फिर जेल पेन आप यूज कर सकते हैं और वाटर पहले मैं ब्लेक जेल पेन से पूरे जो ड्रोइंग है उसका आउट लाइन बना रही हूँ आप चाहें तो पैंसिल का यूज भी यहाँ पे कर सकते हैं पूरे ड्रोइंग को मैं अलग जेल पेन से ट्रॉ कर रही हूँ तस आपको यह याद रखना है कि आप वाटर प्रूफ जेल पेन या फिर मार्कर का यूज करें क्योंकि हमें इसको फिर एक्रेलिक कलर से कलरिंग करना है तो इस तरह से मैं पूरे ड्रोइंग को बनाऊंगे इसमें इससे पहले मैंने पिकक का केरला मियूरल पेंटिंग आपके साथ सेर किया था और ये आज मैं लोटस का सेर करी हूँ केरला मियूरल पेंटिंग इंडिया की केरल में पाया जाता है इस पेंटिंग को बहुत ही सुन्दर पेंटिंग है यह आप जरू ट्राइ करें और मेरे चैनल पे आपको बहुत सारी इंडियन फोक आर्ट मिल जाएंगी जैसे की मदुबनी पेंटिंग केरला मियूरल वारली पेंटिंग और भी बहुत सारे पेंटिंग के टैक्निक्स मैं आपके साथ जैर करूंगी तो मेक सियूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको इसी तरह के वीडियो देखना पसंद है इस तरह से मैं सभी पेंटिंग बनाओंगी उसके बात मैं वाइट और डीप परपल को मिक्स करके एक लाइट सेट क्रिएट करूंगी और फलावर के पैटल्स में इस तरह से उसको अपलाई करूंगी और वाटर की मेदल से मैं उसको blend कर दूँगी जिससे इसको थोड़ा light effect इसमें आएगा इसे तरह से मैं सभी petals को coloring करूँगी acrylic colors के वज़त से उसके बाद इसी color का deeper set लेके मैं outline दूँगी और उसको भी पानी से अच्छे से blend कर दूँगी बैट उसके लिए इसको थोड़ा सा dry होने के लिए मुझे चोड़ना है तो इसी तरह से मैं सभी petals को complete कर रही हूँ पानी से आपको इसको इस तरह से blend करना है मैं यहां फिर फेबिक रिल का acrylic colors यूज़ कर रही हूँ आप कोई भी brand का use कर सकते हैं इसके इलाबा आप चाहें तो poster color या फिर watercolor का भी यूज़ कर सकते हैं केरला mural painting पहले natural colors में बनाया जाता था आज कल बहुत सारे medium है colors के तो आप अपने पसंद के colors इसमें यूज़ करके आप ये painting बना सकते हैं मैंने आज acrylic colors का use किया है इस painting को बनाने के लिए acrylic color बहुत ही जल्दी dry हो जाते हैं और ये water के साथ mix करके हम बनाते हैं अब देख सकते हैं अभी मैं darker color को इस तरह से apply करके water के साथ अच्छे से blend कर रही हूं इसी तरह मैं सभी petals को बनाऊंगी इसी तरह से मैं सभी color कर दिया मैंने उसके बाद मैंने lemon yellow और save green को mix करके ये color create किया है इसको मैं इस तरह से पूरा apply कर दूँगी और same pattern से इसको भी dry होने के लिए छोड़ना है हमें उसके बाद save green से मैं इसका border create करके पाने के साथ उसको भी blend करूंगी अच्छे से तो ये मैंने पहता coat दे दिया है और इसी तरह से बाकी कभी मैंने color कर दिया है अब save green से इस तरह से आपको border create करना है और पानी के मदद से इसको भी blend करना है अच्छे से पानी के लिए मैं यहां पी blue और white को mix करके light blue color create किया है मैंने और उसको भी इसी तरह से मैं पहले apply करके पानी के साथ blend करूंगी और deeper effect के लिए बाद में मैं blue color से इसका outline देके पानी से अच्छे से blend कर दूंगी इसी तरह से बाकी का color भी मैं करके आपको दिखाऊंगी इस तरह ही आपको भी coloring करना है जिससे बहुत ही अच्छा effect आता है हमारी painting में इस तरह से सभी color आपको apply करना है इसके बाद मैं blue color को लेके outline में create कर रही हूँ और पानी के साथ आपको इसको blend करना है yellow color को मैं अभी flower में use करूंगी और पीछे background color भी मैं पहले yellow lemon yellow है यह यह पूरा background में cover कर दोंगी उसके बाद orange color को लेके मैं इसमें थोड़ा सा deep effect लेक के आऊंगी इसमें double effect तो orange color को मैं पहले इस तरह से डैप करूंगी और उसके बाद पानी के मदद से इसी color को light करूंगी जिससे हमको yellow color भी दिखाई देगा background में केरला mural painting में आपको ज्यादा तक दो color setting दिखाए देगा एक color का deep और light sets आपको दिखेंगे तो वही हम यहां पर create कर रहे हैं इस तरह से मैं पूरे painting को color कर दूंगी dry होने के बाद इसमें हम black gel pen या फिर sketch pen से outline डालेंगे आप चाहें तो acrylic black color का भी use कर सकते हैं और पूरे painting को हमें इस तरह से outline निकालना है और complete करना है अगर आपको इसी तरह का painting देखना पसंद है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe जरूर करें creative art by roja और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक बटन को प्रेस करें और creative art by roja को facebook पे भी आप follow कर सकते हैं so thank you for watching my video कर दो है